USB, जी हाँ दोस्तों, नाम तो सुना ही होगा, Universal Serial Bus, जो कि आपके devices के लिए बड़ी कॉमन connection हब है, आपके लिए लेकर आया है USB 4, जो कि आपके Thunderbolt यानी 3.0 या फिर 3.2 का ही सक्सेसर वर्जन है। आज हम जानने वाले हैं कि इस USB 4.0 में क्या स्पीड मिलने वाली है आपको, 40 Gbps या उससे ज़्यादा की, किन किन डिवाइसों को करेगा ये सपोर्ट, ये 4K होगा या 8K, हर तरह की बात। तो चलिए कर देते हैं इस technical मिस्ट्री को भी रिवील। USB दोस्तों आप लोग के लिए 1996 में launch किया गया ताकि अलग अलग डिवाइसों के connection के तौर पे सपोर्टेबिलिटी प्रदान की जा सके। इससे पहले कोई ऐसा connection नहीं था जो एक ही connection यानी कि पोर्ट या हब कहा जा सके अलग अलग डिवाइसों को सपोर्ट कर सके। इसलिए इसे एक ही connection के तौर पे USB mobile, USB gadgets, camera, hard disk या फिर हर तरह के डिवाइसों को, चाहे आपका लैपटॉप, पीसी, टैबलेट हो, उसमें connection के तौर पर डिवाइसों को जोड़ा जा सके, इसकी सपोर्टेबिलिटी बढ़ाने के लिए launch किया गया। और ये इसकी सपोर्टेबिलिटी के कारण इतना पॉपुलर हुआ कि आज इसके कई सारे डेवलप्ड वर्जन हमारे सामने हैं। इसके हर डेवलप होते वर्जन के साथ इसके डेटा ट्रांसफर की स्पीड, connection का शेप एंड साइज या फिर कहा जा सकता है कि डिवाइसों की सपोर्टेबिलिटी बढ़ता जा रहा है, वाइड रेंज होता जा रहा है। ये वन के, टू के, फोर के और एट के तक आने वाला है दोस्तों। दोस्तों USB 2.0 सबसे पहले आप लोग के लिए 2001 में launch किया गया था, जो 480 Gbps के डेटा ट्रांसफर की स्पीड के साथ सुपर स्पीड या फिर हाई स्पीड कहलाता था। लेकिन फिर जाकर के आप लोगों के लिए आया USB 3.0, जो कि फर्स्ट जनरेशन का था और उसमें आप लोगों के लिए पाँच Gbps के डेटा ट्रांसफर की स्पीड मिला करती थी। फिर जाकर के आपको USB 3.0 का ही सक्सेसर वर्जन 3.1 launch करके दिखाया गया और उस 3.1 में आप लोगों को 10 Gbps के डेटा ट्रांसफर की स्पीड मिलती थी, जो सुपर स्पीड प्लस कहलाता था। और फिर जाकर के थर्ड जनरेशन आया आपके USB 3.2, जो कि आप लोगों को 20 Mbps तक के डेटा ट्रांसफर की स्पीड दिलाता था और वो HD या फिर कहा जा सकता है सुपर HD डेटा ट्रांसफर की स्पीड देने में सक्षम था। लेकिन USB ने हाल ही में 2019 के लास्ट में अनाउंस किया था कि वो USB 4, जिसे Thunderbolt कहा जाएगा, वो launch करने वाला है। इसका कोई ऑफिशियल नाम वगैरह नहीं लिखा गया या लोगो भी नहीं बनाया गया, लेकिन USB 4 जो आपका आपके लिए USB 4 जो आया आपके लिए 8K, 4K, 2K से भी ज्यादा 8K डेटा ट्रांसफर की सपोर्टेबिलिटी देने वाला है। इसमें जनरली 40 Mbps तक की डाटा ट्रांसफर की स्पीड मिलने वाली है आपको। लेकिन बता देते हैं कुछ विशेष प्रकार के devices जैसे डिस्प्ले devices वगैरह में ये 80 Gbps तक की डाटा ट्रांसफर की स्पीड देने में सक्षम है। कुछ और एडवांटेजेस इसके ये हैं, Thunderbolt 3 टाइप connection में जो आपको 4.0 में मिलेगा या फिर USB 4 में मिलेगा, इसके सबसे बड़े फायदे ये होने वाले हैं कि ये एक ही डिवाइस मल्टीपोर्ट डिवाइसों के लिए सपोर्टेबिलिटी बढ़ा देगा। यानी आप सी टाइप connection के मल्टीपोर्ट को बढ़ा के इसमें आप साटा, ई साटा, एक्सटेंडेड और सारे devices, USB, जनरल USB और हर तरह के devices गैजेट्स को जोड़ने में सक्षम होने वाले हैं। और ये सबसे एडवांस technology USB ने launch कर दी है। अगर मैं आपके USB के टाइप के बारे में बताना चाहूँ तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ, चाहे वो USB 2.0 हो, USB 3.0 हो, 3.1 हो, 2 हो या फिर टू के बाद जो है एक्सटेंडेड Thunderbolt फोर हो, यानी कि 4.0 हो। इन सभी USB में एक खास बात है कि ये तीन तरह के होते हैं, स्टैंडर्ड, माइक्रो और मिनी। आप जब पहले इस्तेमाल किया करते हो वो सभी स्टैंडर्ड टाइप के थे, जिसमें आपको ए टाइप, बी टाइप और सी टाइप, जो कि सी टाइप अभी प्रचलन में है, आपके मोबाइल के चार्जिंग के पिन्स हो गए, डेटा केबल्स हो गए, सभी कुछ सी टाइप में मिल रहा है। लेकिन इससे पहले जो ए या बी टाइप मिला करता था वो पॉपुलर था आपके अलग devices के लिए। जैसे आप प्रिंटर कनेक्ट किया करते थे, आप कैमरा कनेक्ट किया करते थे, आपके लैपटॉप पीसी में डेटा ट्रांसफर के लिए pendrive के जो पोर्ट्स हुआ करते थे, डेटा केबल्स हुआ करते थे, प्लॉटर्स हुआ करते थे, या फिर अलग तरह के प्रोजेक्टिंग devices हुआ करते थे, वो सब पॉपुलर devices थी। लेकिन USB के पुराने वर्जन में ये दिक्कत थी कि अगर हम उसे पोर्ट में कनेक्टर के तौर पे बढ़ाना चाहें, यानी अगर हम मान लीजिए USB के किसी पुराने वर्जन को USB port में कनेक्ट करके उसे मल्टी पोर्ट में बदलना चाहते हैं, तो वो मिनिमम एक दो चार पांच या इस तरह के कम से कम डिवाइसों को सपोर्ट कर सकता था और डेटा ट्रांसफर की स्पीड पे प्रभाव पड़ता था। लेकिन बढ़ते हुए जनरेशन के साथ सी टाइप जो USB आया यानी Thunderbolt फोर है, उसमें ये खासियत है कि वो 40 से 80 Gbps तक की डाटा ट्रांसफर की स्पीड दे सकता है। यानी उस एक ही पोर्ट में अगर उसे हम मल्टी पोर्ट में बदलते हैं तो हम उसमें VGA, RJ forty five connector, network cables, radio jacks या फिर कहा जा सकता है आपके अलग अलग तरह के devices, pendrive हो, मेमोरी कार्ड हो, HDMI हो, ये सब जोड़ सकते हैं। इससे पहले आप लोगों को USB के ही डेवलप्ड वर्जन में HDI high definition multimedia interface का भी पोर्ट मिला करता था। इससे हर तरह के मल्टीमीडिया का जो कॉन्सेप्ट था वो अल्ट्रा कह सकते हैं कि आप डिफाइंड हो गया या फिर यूएचडी हो गया, अल्ट्रा हाई डेफिनेशन हो गया, जिससे आपको बहुत ही लाभ मिला करता था। USB के अगर माइक्रो या मिनी वर्जन की बात करी जाए तो वो सब ज्यादातर आपको अलग तरह के एक्सटर्नल devices में, चाहे एक्सटर्नल डीवीडी राइटर ले, एक्सटर्नल पावर बैंक ले या एक्सटर्नल हार्ड डिस्क ले, उसमें मिला करता था, जिसमें अच्छी खासी डेटा ट्रांसफर की स्पीड मिला करती थी। उसके कलर कोड्स भी हुआ करते थे। लेकिन हाल ही के USB 4 Thunderbolt में कोई कलर कोड या नामकरण एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा है, इसके बारे में जानकारी भी छिपा के रखी गई है। दोस्तों वैसे तो अगर USB की बात करें तो अलग अलग टाइप्स के होते हैं इलेक्ट्रिक स्पेसिफिकेशंस के हिसाब से। वो L S low speed, H S high speed, S S super speed और S S plus super speed plus प्रकार के होते हैं और अलग अलग बिजली के खर्च के पे वो चलते हैं, यानी अलग अलग वोल्टेज और एम्पियर का अमाउंट खर्च करते हैं। लेकिन जो Thunderbolt फोर होने वाला है वो आपका कहा जा सकता है कि कम से कम 5 एम्पियर, 20 वोल्ट और 100 वॉट्स पे चलने में सक्षम होने वाला है। USB Thunderbolt में आप लोगों के लिए चार्जिंग, पावर केबल या फिर कहा जा सकता है डेटा ट्रांसफर और इस तरह के अनेक डिवाइसों को सपोर्टेबिलिटी को बढ़ा दिया गया। आप इसमें प्रोजेक्टर हो गया, अलग-अलग डिवाइसें हो गई, सब कुछ आप डिस्प्ले वगैरह जोड़ सकते हो। और सबसे खास बात यह रहने वाली है कि आपके USB 4 Thunderbolt में आपको मिलने वाला है सबसे ज्यादा 80 Gbps तक का स्पीड, जो कि अनबिलीवेबल है। और इसके नामकरण में भी ज्यादा आप लोगों को ध्यान देने वाली जरूरत यह है कि इसमें USB 4.0 या फिर USB 4 स्पेस वगैरह कोई नाम नहीं दिया गया, इसे सिंपली USB 4 कहा दिया गया है और इसका कोई ऑफिशियल नाम और अनाउंसमेंट अभी नहीं दी गई है लोगो वगैरह के साथ। लेकिन हाँ, इसकी सपोर्टेबिलिटी सबसे नई होने वाली है। और ये हो चुका है आपके लिए 4K के बाद 8K, जो कि आपको डेटा ट्रांसफर डिवाइसों पे, डिस्प्ले डिवाइसों पर मैक्सिमम देने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले, सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल, ताकि मैं इसी तरह के नए technical मिस्ट्रीज आपके लिए लाता रहूं। तब तक के लिए गुड बाय।